गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हूं अभिषेक और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने मोटरसाइकिल के spark plug को कैसे क्लीन कर सकते हैं, उसको कैसे एडजस्ट कर सकते हैं उसके गैप को, और कैसे आप spark plug को रीड कर सकते हैं या रीड कर सकते हैं। एक तरह से आप कहिए तो ये जो spark plug है, जब आप इसको ओपन करेंगे तो आपके इंजन के बारे में बहुत कुछ बताता है। ओके, एक तरह से आप कहिए कि वो आपके इंजन का थर्मोमीटर है। जैसे हम थर्मोमीटर से अपने फीवर को चेक कर सकते हैं, उसी तरह ये spark plug जब आएगा बाहर तो आपके इंजन के बारे में, आपके इंजन के हेल्थ के बारे में बहुत कुछ बताएगा। ओके, तो मैं बताता हूँ कैसे ओपन करते हैं इसको। ओके, सबसे पहले इसको ओपन कर लीजिए, ये इसको खींचिए ऊपर, निकल जाएगा, थोड़ा टाइट होता है। ओके, इस तरह से निकल जाएगा ये। उसका नेक्स्ट आपके टूल बॉक्स में जाइए, जो आपके मोटरसाइकिल के साथ जो टूल बॉक्स मिला होगा उसको आप देखिएगा, उसमें उसमें आपको इस तरह का रहेगा। इससे आप spark plug ओपन कर सकते हैं। बहुत में होता है कि यहाँ पे एक होल रहता है, उससे स्क्रू ड्राइवर से होता है, किसी किसी में आपको स्पैनर का यूज़ करना पड़ेगा। और एक बात मैं इंपॉर्टेंट बोलना चाहूँगा कि ये हमेशा आप इसी का यूज़ कीजिए। आप ओपन करने के लिए इस तरह का जो हैंडल होता है और सॉकेट उसका अलग आता है spark plug ओपन के लिए, इसका भी यूज कर सकते हैं, लेकिन इसका आप यूज़ मत कीजिए। क्यों नहीं कीजिए, मैं इसे बाद में बताऊंगा। पहले इसको आप ओपन कीजिए spark plug. ओके ओके, ऐसे आराम से रोटेट कीजिए। जब ये ढीला हो जाए तो आराम से हाथ से ही निकाल लीजिए इसको। ये आपका आ गया spark plug. और एक बात और, जब भी आप spark plug ओपन कीजिए तो कोल्ड कंडीशन में ओपन कीजिए, नहीं तो अगर आप हॉट कंडीशन में करते हैं तो एक तो आपका हाथ भी जलेगा, प्लस आपका जो थ्रेड जो है, जो ये जो आप थ्रेड देखेंगे इसको, जो थ्रेड है आपका, वो भी डैमेज होने का चांस रहता है। ओके, थ्रेड भी होने डैमेज। तो जब भी आपका इंजन कोल्ड रहेगा उस समय आप ओपन कीजिए। ओके, अभी देखिए इस spark plug के कंडीशन को देखिए, एयर फ्यूल का मिक्सचर एकदम सही है, इसमें ब्राउनिश टाइप का आपका अपीयरेंस आ रहा है, रेडिश ब्राउनिश। ओके, और एक और spark plug मैं दिखाऊंगा दूसरे मोटरसाइकिल का, जिसमें कि आपको रिच मिक्सचर अगर रहा तो कैसा आपको दिखेगा, ये देखिए, ये spark plug को देखिए। ओके, फुल्ली ब्लैक है। ओके, ओके, ये जो spark plug है फुल्ली ब्लैक दिख रहा होगा आपको, दोनों में डिफरेंस आपको पता चलेगा। ओके, तो ये आपका करेक्ट ऑयल फ्यूल मिक्सचर का ये है spark plug. और ये इसमें देखिए अगर रिच फ्यूल आप दिए तो कैसा ब्लैक ही है, तो मतलब इसमें Air fuel mixture का रेशियो सही नहीं है, इसलिए आपका अनबर्न्ड कार्बन डिपॉजिट हो गया है spark plug पे। ओके, और ये एकदम सही है। और एक और ये होता है लीन मिक्सचर का। ओके, इसमें देखेंगे थोड़ा थोड़ा आपका, पता नहीं कैमरा में आ रहा है कि नहीं, कैमरा ये आप देखेंगे इसमें आपका spark plug है थोड़ा थोड़ा ऑक्सीडाइज हो रहा है, ये आपका लीन मिक्सचर का इंडिकेशन। ओके, ये लीन मिक्सचर हो गया, ये रिच मिक्सचर हो गया, और ये एकदम एग्जैक्टली सही मिक्सचर है उसका है। ओके, और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे कि आपका ये बोर पिस्टन किट आपका घिस गया है, जनरली ये फोर्टी थाउजेंड फिफ्टी थाउजेंड के बाद होता है, अगर घिस गया है और जो ऑयल रिंग है वो ख़राब हो गया है या कंप्रेसर रिंग ख़राब हो गया है और ऑयल आपके सिलेंडर में आ रहा है, बर्निंग जहाँ पे बर्न होता है, तो आपके spark plug में ऑयल के ट्रेसेस भी आएंगे। इसमें नहीं है, इसमें सिर्फ दोनों में नहीं है, एक्चुअली ये रिच मिक्सचर का है, लेकिन अगर इसमें अगर बोर पिस्टन किट ख़राब रहता तो इसमें ऑयल भी शो करता आपको, थोड़ा सा स्टिकी टाइप का, थोड़ा ऑयली टाइप का ये दिखता, तो वो भी आपका शो करता है। तो इससे आप देख रहे हैं कि आपके spark plug से आपको कितना चीज़ पता चल रहा है, फ्यूल मिक्सचर करेक्ट है कि नहीं वो पता चल रहा है, आपका बोर पिस्टन का किट सही है कि नहीं वो पता चल रहा है। इस तरह का वायर जो इलेक्ट्रिकल वायर होता है उसको आप ले लीजिए, कोई भी डायमीटर का, मोटा है तो और अच्छा ही है। और इसको क्या कीजिए आप, ओके यहाँ रखता हूँ मैं spark plug, इसको हल्का सा आप कट कर लीजिए, इस तरह से कट कर लीजिए छोटा, और इसको क्या कीजिए हल्का सा आप इसको इसका ऊपर का रिमूव कर लीजिए। ओके, और इससे ये एज अ ब्रश काम करता है। ओके, ये एज अ ब्रश काम करता है आपके spark plug को क्लीन करने के लिए। इसे आप spark plug को काफ़ी अच्छा से क्लीन कर सकते हैं। जनरली फोर स्ट्रोक इंजन में आपको spark plug क्लीन करने का जरूरत नहीं पड़ता है। एक्चुअली जब टू स्ट्रोक इंजन रहता है उसमें आपको ज़्यादा spark plug क्लीन करने का जरूरत पड़ेगा, क्योंकि उसमें क्या होता है कि ऑयल डिपॉजिट हो जाता है। जो इंजन के साथ जो ऑयल हम डालते हैं उसमें टू स्ट्रोक में, उसमें ऑयल डिपॉजिट हो जाता है, तो वो स्टार्टिंग प्रॉब्लम होता है। उस समय हमें टू स्ट्रोक इंजन ऑयल में क्लीन करना पड़ता है बार बार। लेकिन फोर स्ट्रोक में आपको क्लीन करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें स्टार्टिंग प्रॉब्लम होता नहीं है। Spark plug अगर आपका इंजन सही रहा, ऑयल अगर लिफ्ट नहीं कर रहा है, तो आपका ये spark plug हमेशा क्लीन रहेगा। और spark plug का एक खास बात पता है क्या है, जब ये एक टेम्परेचर के ऊपर जाता है, ओके, जैसे आपका इंजन स्टार्ट हुआ, कुछ टेम्परेचर के ऊपर गया, वो टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो ये spark plug खुद पे खुद क्लीन हो जाता है, ओके। तो जब भी आप मतलब रेगुलर इसको क्लीन करने का जरूरत नहीं है, हाँ अगर आपको क्लीन करने का मन है तो आप क्लीन कर लीजिए, लेकिन इसमें ऐसा कोई जरूरत पड़ता नहीं है spark plug clean करने का। हाँ कभी-कभी आप गैप एडजस्ट करने के लिए इसको क्लीन कर सकते हैं या देख सकते हैं गैप को, उसके लिए आप ओपन कर सकते हो, ओके। तो जनरली मैं क्या करता हूँ कि जब भी मैं चेंज करता हूँ, एक्चुअली मैनुअल में आपका रिकमेंड किया जाता है कि after every ten thousand kilometre, after every twenty thousand kilometre आप spark plug replace किए, तो उस समय आप डायरेक्टली spark plug को रिप्लेस कर सकते हैं, और नहीं तो बीच-बीच में आप इसको क्लीन भी कर सकते हैं, जैसे कि ये है। और एक और इम्पॉर्टेंट बात है जो कि जैसे कि ये एक नया spark plug है, और जैसे कि एक सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट बात होता है spark plug का गैप। आप गैप हमेशा सुनते होंगे, तो एक्चुअली गैप होता क्या है, ओके। जैसे कि ये नया spark plug है, ओके, इसको हम ओपन करेंगे, ओके, इसको ओपन किया हम, ओके। अब गैप हम कैसे देखेंगे, ओके, तो ये नया spark plug है, इसमें जो गैप है वो स्टैंडर्ड गैप है, ओके। आप जब भी पार्ट्स की दुकान पे जाइए तो अपने motorcycle का नाम बताइए, वो उसके हिसाब से एग्जैक्ट जो उसके लिए spark plug है, जो रिकमेंडेड spark plug है, वो आपको दे देगा। वो लेके आइए और उसका गैप देखिए। वो गैप जो होता है वो एकदम प्री एडजस्टेड रहता है, एकदम एग्जैक्ट वही गाड़ी के लिए वही होता है, तो उसको आप कॉपी कर सकते हैं, ओके। ऐसे तो feeler gauge का यूज़ होता है गैप एडजस्ट करने के लिए, लेकिन वो तो एक तो कॉस्टली हो जाएगा, और प्लस जो जनरल जो घर में यूज़ करते हैं बाइक जो घर में रिपेयर करते हैं उसके लिए वो मतलब प्रैक्टिकल नहीं है। आप feeler gauge खरीदेगा, फिर आप गैप पता कीजिएगा कि कहाँ से गैप कितना होना चाहिए इस गाड़ी के लिए, ओके। तो सबसे बेस्ट और ईजिएस्ट तरीका क्या है कि आप एक नया spark plug लीजिए, उस, उसके बाद आप क्या कीजिए, ये जो गैप है, जो आपका स्टैंडर्ड गैप है, जो प्रीसेट गैप है, इसको आप कॉपी कर लीजिए, ओके। कॉपी करने के लिए आप इसको कैसे कॉपी करेंगे, ओके, इस तरह का जो ब्लेड्स होता है जो कि हम लोग सेविंग के लिए यूज़ करते हैं, उसको आप ले लीजिए, ओके। सपोज ये ब्लेड है, इसको बीच से आप ब्रेक कर लीजिए, ऐसे यहाँ हाथ नहीं करना चाहिए, इसको बीच से आपको ब्रेक कर लीजिए, ओके। और इसमें आप टच करके देखिए, ओके। आप ऐसा दो तीन ब्लेड कर दिए जो कि आपका गैप का आइडिया आपको देगा। आप कॉपी कर लीजिए इसको, एक जैसे कि यहाँ पे मैंने चार ब्लेड डाल के देखा मैंने, ओके। जब तक ये गैप आपको मिल ना जाए एग्जैक्ट, ओके, हाँ, ओके। एक और चाहिए ब्लेड, आप कॉपी कर लीजिए, ओके।
आप इसको बंडल टाइप का बना लीजिए इसका, ओके, एक तरह से बंडल, ओके, या एग्जैक्टली आ गया है, ओके। मेरा गैप कॉपी हो गया है, मतलब जो मेरा गैप है वो एक दो तीन चार पाँच, पाँच ब्लेड के थिकनेस के बराबर है। अब इसको क्या कीजिए, आप एक बंडल बना लीजिए इसको, इसको, इसको आप थ्रेड से एक बंडल बना लीजिए। और ये जो आपने feeler gauge बनाया है ब्लेड से, इसको और आप और अच्छा बनाने के लिए इसमें आप ग्लू गन से थोड़ा सा आपको इसको होल्ड करने के लिए बना सकता है, इसको ऐसे करके, ओके। तो ये आपका होममेड feeler gauge हो गया, ओके। ये अब ठंडा हो गया है। तो ये आपका ये फ़ायदा इससे ये होगा कि आप इसको होल्ड कर सकते हैं, ओके, आपका हाथ कटेगा नहीं और आपको याद भी रहेगा, ओके। एक अच्छा सा हैंडल टाइप का हो गया, एक बंडल टाइप का बन गया। तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको गैप एडजस्ट करना है, ओके। तो सबसे पहले इसको थोड़ा सा हल्का सा स्क्रू ड्राइवर से हल्का सा ऊपर कर लीजिए, ओके, हल्का सा ऊपर कर लीजिए। और इसमें जो आप जो स्टैंडर्ड गैप का जो आप एक बनाए थे पांच ब्लेड का, मेरे इस spark plug के गैप हिसाब से पांच ब्लेड का थिकनेस है। आप अलग-अलग मोटरसाइकिल में अलग-अलग थिकनेस होता है, अलग-अलग spark plug, उसको आप डाल सकते हैं इस तरह का, ओके। और उसके बाद ऊपर से हल्का इसको मार दीजिए, ओके। देखिए एकदम एग्जैक्ट साइज आ गया। यही है आपका standard thickness, standard gap, okay. तो इस तरह से आप एक ब्लेड का यूज करके आप अपना feeler gauge बना सकते हैं अपने मोटरसाइकिल के लिए। तो अब हम देखेंगे कि कैसे spark plug को लगाना है, ओके। तो, आ, मैं इस कंडीशन में ओल्ड नहीं लगा रहा हूँ, मैंने क्लीन कर लिया है लेकिन मैं ओल्ड नहीं लगा रहा हूँ, मैं न्यू spark plug लगा रहा हूँ। मैं हर एक फिफ्टीन थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड पे नया spark plug लगा देता हूँ इसमें। तो मैं न्यू spark plug इसमें लगा रहा हूँ। तो न्यू spark plug लगाने के पहले आप क्या कीजिए कि हल्का सा इसमें ग्रीस लगा दीजिए, ओके। ग्रीस इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, ये जो हेड है ये काफ़ी इसमें हाई टेम्परेचर होता है, तो कभी-कभी आपका क्या होता है कि ये काफ़ी टाइट हो जाएगा। जब आप ओपन कीजिएगा तो ये काफ़ी टाइट हो जाता है, ओके। दो थ्रेड छोड़ करके आप नीचे में इसको लगा दीजिए इस तरह से, ओके, ग्रीस। तो काफ़ी जब ओपन करेंगे next time after fifteen thousand kilometre आपके, तो चाहे जब भी आप ओपन करेंगे तो कभी-कभी ये काफ़ी टाइट हो जाता है, ओके। तो उस समय आपको बहुत प्रॉब्लम होगा। और ये क्या होता है कि ये जो spark plug है आपका, ये स्टील का होता है यहाँ पे, और ये जो आपका हेड है जहाँ पे थ्रेड जाता है वो अल्युमिनियम का होता है। तो कभी-कभी क्या होता है, थ्रेड डैमेज होने का चांस होता है। इसलिए मैं आपको बोल रहा था कि इसको थोड़ा सा ग्रीस लगा दीजिए ताकि आपका थ्रेड सही सलामत रहे और नेक्स्ट टाइम आप ओपन कीजिए तो आपका ईजिली ओपन हो, जाम नहीं हो जाए। और टाइट भी कैसे करेंगे मैं बताऊंगा। जैसे आप पहले इसको हाथ से डालिए, ये नहीं कि आप डायरेक्ट इसमें लगा रहे हैं, ये ये लगा के नहीं, इसको पहले हाथ से आप कीजिए क्योंकि थ्रेड सही से बैठना चाहिए। आपको एहसास होना चाहिए कि वो थ्रेड फ्रीली जा रहा है। जब आपका थ्रेड फ्रीली जाएगा, देखिए यहाँ तक हाथ से टाइट हो गया। अभी देखिए ये वाशर तक चला गया, ओके, यहाँ तक चला गया, ओके। अब इसको कैसे टाइट करेंगे, ज़्यादा इसको टाइट नहीं करना, ओके। इसलिए मैं बोला था आपको कि ये इस तरह का हैंडल का यूज नहीं करना है, जो आपका स्टैंडर्ड जो दिया हुआ है इसी का यूज़ करना है। इसमें आपका होगा क्यों कि आप चाह के भी इसको ज़्यादा टाइट नहीं कर पाए, ओके। अभी देखिए यहाँ से हम शुरू करेंगे यहाँ पे, ओके, ये मेरा पी है, ओके, एक रेफरेंस ले लिए, ओके, यहाँ से हम शुरू करेंगे। अब देखिए हम कितना टाइट करते हैं, ओके, ज़्यादा टाइट नहीं करना है। ये नहीं कि आप पूरा टाइट कर दिए नेक्स्ट टाइम ओपन ही नहीं हो रहा है या अभी थ्रेड डैमेज हो गया, ओके, जस्ट हाफ टर्न हुआ अभी, ओके, ज़्यादा टाइट नहीं करना है, ओके। अभी तक पी नहीं आया वापस, काफ़ी है इतना, ओके। देखिए मैंने एक टर्न भी नहीं किया, मैंने यहाँ तक टर्न किया और पी यहाँ पे, ओके, ये काफ़ी है, इतना टाइट काफ़ी है, ओके। आपका बस इंजन लीक नहीं होना चाहिए, काफ़ी है उतना। मैंने इतना टाइट किया, देखिए मैंने यहाँ तक टाइट किया था, ओके, और मैं काफ़ी टाइट है ये, और ज़्यादा इसको टाइट करने का जरूरत नहीं है, ओके। और कभी भी इसी का यूज़ कीजिए आप, क्योंकि आप ज़्यादा अगर लंबा हैंडल रहेगा तो आपको आइडिया नहीं रहेगा, आप पूरा टॉर्क मिलेगा आपको और आप पूरा इसको टाइट कर दिएगा तो इस बार तो टाइट हो जाएगा आपका, नेक्स्ट टाइम आपका ओपन नहीं होगा, ओके। या अगर ओपन भी होगा तो आपका थ्रेड डैमेज हो जाएगा हेड का, और एक बार थ्रेड डैमेज हुआ मतलब आपको इसको ओपन करके हेड को, इसको आपको फिर से इसका थ्रेडिंग कराना पड़ेगा, मतलब पूरा आपका इंजन का एक पूरा अच्छा खासा इंजन का आपका बर्बादी होगा, ओके। तो ज़्यादा इसको टाइट नहीं करना है, जितना काम है उतना ही टाइट करना है, ओके। और एक बात और, उसमें ग्रीस लगाना मत भूलिएगा, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसको थोड़ा सा ये जो होल है इसमें आप थोड़ा सा स्प्रे मार दीजिए, कुछ ऑक्सीडेशन ये सब होगा तो ये सब क्लीन हो जाएगा, ओके ओके। और ये तो नया spark plug है, इसमें हल्का सा स्प्रे, ओके। और सपोज ये यहाँ से आपको ओपन करने का जरूरत नहीं है, ये जो वायर है इसको आप ओपन मत कीजिए। अगर सपोज ओपन करना है इसको कभी तो इसको ऐसे घुमा के ओपन करना है, खींचना नहीं है इसको, ओके। इसको घुमा के ओपन करना है इसको, इस तरह से घूम के, ये इसमें थ्रेड टाइप का रहता है इसमें, तो इसको इस तरह से घुमा के आप ओपन कीजिएगा, ओके, इस तरह का। इसमें भी आप जब ओपन कर ही दिए हैं तो इसको ओपन करने का कोई जरूरत नहीं होता है, लेकिन फिर भी जब ओपन कर दिए हैं तो इसमें भी थोड़ा सा आप स्प्रे मार दीजिए, ओके।
ओके। और जब यहाँ पे लगा रहे थे उसके पहले आप थोड़ा सा इसको साइड में पूरा क्लीन कर लीजिए ताकि कोई डस्ट ये सब कुछ अंदर जाए नहीं। जब spark plug लगाने के पहले मैं वहाँ उसमें नहीं बताया, लेकिन पहले ही से ये क्लीन था, वहाँ पे कुछ नहीं था, फिर भी आप जब रहे तो वहाँ पे सीट लगाने के पहले पूरा उसको क्लीन कर लीजिए। ओके ओके, इसको वापस आप लगा लीजिए इसको। ओके, इसको ऐसे ओपन करने का कोई इसका ज़रूरत नहीं होता है, लेकिन मैंने आपको बता दिया कि कैसे इसको ओपन करना है। इसको लगा लीजिए। ओके, और इसको इस तरह से डाल दीजिए। ओके, तो ये इसी तरह से spark plug होता है। और ये पुराना spark plug है, इसको आप रख लीजिए स्पेयर पे। मैं जनरली इस spark plug को स्पेयर spark plug के रूप में यूज़ करता हूँ। सपोज कभी कुछ इमरजेंसी हो गया, कभी आप जा रहे हैं कहीं, तो अगर शॉर्ट कर गया spark plug, कभी कभी शॉर्ट कर जाता है, ऐसे बहुत रेयर होता है वो, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। आप इसको टूल बॉक्स के अंदर ही अपना इसके अंदर डाल के, इसके अंदर डाल के आप, इसके अंदर डाल के आप इसको रख सकते हैं इस तरह से। तो नेक्स्ट टाइम कभी इमरजेंसी हुआ तो आपको इसको यूज कर सकते हैं। इस spark plug को इस तरह से आप डाल सकते हैं। इस तरह से डालने से आपको फ़ायदा होगा कि आपका इसका गैप कभी अल्टर नहीं होगा, ये सेफ रहेगा इसके अंदर। ओके, जब आपका spark plug चेंज हो जाए तो एक बार इंजन ऑन करके आप देख लीजिए। ओके, ऑन करने के पहले एक बार देख लीजिए कि न्यूट्रल में है कि नहीं। तो देख सकते हैं इंजन स्टार्ट हो गया है। तो इस वीडियो में आपने देखा कि कैसे spark plug को चेंज करते हैं, कैसे spark plug को क्लीन करते हैं, spark plug को कैसे रीड करते हैं और क्या-क्या spark plug आपके इंजन के हेल्थ के बारे में बताता है। तो मैंने सब कुछ आपको बताया। ओके, और नेक्स्ट टाइम जब आप spark plug आपको चेंज करना होगा तो आपको किसी मैकेनिक के पास जाने का जरूरत नहीं पड़ेगा। मैं, मुझे लगता है कि आप खुद से spark plug को चेंज कर सकते हैं और इसमें कोई टूल्स का भी जरूरत नहीं है। आपके जो टूल बॉक्स में उसी में सारा कुछ होता है, तो आप खुद से एक नया spark plug ला करके खुद से उसको चेंज कर सकते हैं। काफ़ी ईजी प्रोसेस है। ओके, तो thanks for watching my video और प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और आपको अगर लगता है कि मैं ऐसा वीडियो और बनाऊँ तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.